ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपके YouTube channel seek the soul the truth lies within में। आज हम दो दिन की रिकॉर्डिंग्स करेंगे। कल की रिकॉर्डिंग रह गई थी हमारी और आज की। तो कल की नौवें दिन की रिकॉर्डिंग में परमपिता परमात्मा हमें अपनी स्वस्थिति से सारी परिस्थितियों को अपने आप से, अपनी शक्ति से कैसे, कौन सी शक्तियाँ इस्तेमाल करके हमें उनको पार करना है, उसके बारे में हमें याद दिलाते हैं। तो देखिए, बाबा नौवें दिन के वरदान में क्या कहा था बाबा ने कल? बाबा ने कहा था, स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को पार करने वाले, स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को पार करने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। त्रिकालदर्शी मतलब पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को सोच करके जो परमात्मा ने हमें ज्ञान दिया है, पूरे चक्र का, पूरे साइकिल का, जिसमें उन्होंने हमें सारे राज बताए हुए हैं, हमें पिछले जन्मों के बारे में बताया गया है, आगे क्या होने वाला है दुनिया में उसका उन्हें बताया गया है। हम ये चीज़ें सीखते हैं ब्रह्मा कुमारीज में। तो उसके अनुसार वो भविष्य के बारे में सोच करके भी हमें अपने निर्णय आज लेने हैं। तो देखें बाबा कहते क्या है विस्तार में, जो बच्चे त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहते हैं, मतलब कि जिनको पता रहता है कि इस समय मैं जो करूँगी आत्मा, उसके हिसाब से मेरा फ्यूचर भी बन रहा है और गोल घूम करके आज का जो मेरा जीवन है उसको भी असर पड़ता है। तो जो बच्चे त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहते हैं, वे अपनी स्वस्थिति द्वारा, अपनी स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति को ऐसे पार कर लेते हैं जैसे कि कुछ था ही नहीं। कोई प्रॉब्लम आई, उसको इस तरीके से समझा कि ये मुझे पता है कि मेरे साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है, पूर्व जन्मों का ज्ञान भी है, और अभी मुझे इस सिचुएशन में जो हुआ सो हुआ, लेकिन मुझे नए विकर्म, नए पाप कर्म नहीं बनाने हैं। जो हो रहा है मेरे साथ, चाहे वो सेहत के साथ हो, चाहे संबंधों के साथ हो, चाहे धन के साथ हो, मुझे उसको सहन करना है, संतुष्ट रहना है अभी, और नए कर्म जो हैं वो पुण्य कर्म बनाने हैं, दुआ कमाने वाले कर्म बनाने हैं। इसको कहते हैं त्रिकालदर्शी, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, तीनों कालों को याद करके कर्म करना। नॉलेजफुल, नॉलेजफुल इसकी जिनके पास में ये नॉलेज है, ये रहस्य की, त्रिकालदर्शी आत्माएँ समय प्रमाण हर शक्ति को, हर पॉइंट को, हर गुण को ऑर्डर से चलाते हैं। शक्तियाँ तो हमारे पास में टोटल आठ शक्तियाँ हैं। आठों शक्तियों में से कुछ शक्तियाँ जैसे कि सहन करने की शक्ति, समाने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, परखने की शक्ति, निर्णय लेने की शक्ति, और सहयोग देने की शक्ति, बहुत सारी शक्तियाँ हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं राइट टाइम पर, लेकिन उनका नॉलेज होना ज़रूरी है। अभी शक्तियाँ क्या हैं उनको समझने के लिए भी ये आपकी मन की शक्तियाँ हैं जो कि आप शायद से जानते भी ना हो। तो उसके लिए ब्रह्मा कुमारी इसका सेवन डेज का कोर्स है जिसमें इसके बारे में विस्तार में बातें की जाती हैं। फिर बाबा कहते हैं गुणों के जो गुण है हमारे अंदर, छत्तीस गुण है हर आत्मा के अंदर, धैर्यता, सहनशीलता, मधुरता, ये सब बहुत सारे गुण हैं जो कि हम सब आत्माओं के अंदर है, लेकिन हम भूल चुके हैं। तभी तो ये दुनिया कलयुग बन चुकी है। अगर वो याद रहते, उनको इस्तेमाल कर रहे होते, तो ये दुनिया सतयुग मतलब स्वर्ग बन गई होती। तो परमात्मा कहते हैं उनको ऑर्डर से चलाते हैं। ऑर्डर से चलाना मतलब कि याद रहना कि किस समय कौन सी शक्ति को इस्तेमाल करना है, और अगर भूल जाए कौन सी शक्ति इस्तेमाल करनी है किस समय, तो फिर तो और भी मुश्किल हो जाए। तो परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि हमें सारी जो भी शक्तियां दी गई हैं उनको हमें ऑर्डर से चलाना है। कोई भी शक्ति अगर हमने ऑर्डर से नहीं चलाई तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें सही समय पर वो याद नहीं आई। और जो शक्ति हमें सही समय पर याद नहीं आती है, मतलब कि हमने उस समय कोई ना कोई पाप कर्म ऑलरेडी कर दिया है। तो अगर शक्ति याद आई, सहन करने की शक्ति याद आई हमें कि इस समय मुझे सहन करना है, ना कि मुझे सामना करके किसी को वापस जवाब देना है, तो उस समय ऑटोमेटिकली हमें विकर्म करने से हम बच जाएंगे। लेकिन इसके लिए ज्ञान होना ज़रूरी है। अगर ये ज्ञान ही ना हो कि इस समय मुझे सहन शक्ति यूज़ करनी है, ना कि सामना करने की शक्ति यूज़ करनी है, तो हम सामना कर बैठते हैं लोगों का, और उस समय जो हमारे पूर्वज या पूर्व जन्म के जो हमारे कर्म हैं उनका फिर एक नया खाता और ऐड हो जाता है। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे नहीं कि समय आने पर ऑर्डर करें सहन शक्ति को और कार्य पूरा हो जाए फिर सहन शक्ति आए। अरे इस समय तो सहन करना था मुझे, लेकिन मेरे बॉस ने इतना काम दिया, मेरा घर जाने का टाइम हो गया था, लेकिन फिर भी मुझे इतना काम दिया कि बस सहन नहीं हुआ, मैंने इरिटेटेड होकर के, फ्रस्ट्रेटेड होकर के सारा काम किया। या घर में मुझे बहुत सारी चीज़ें अपनी करनी थी, लेकिन माँ ने या पिताजी ने या भाई ने या बहन ने, बड़ी बहन ने मुझे इतना काम दिया, हस्बैंड ने ये बोला या वाइफ ने मुझे इतना सब कुछ काम दिया कि मेरे अंदर सहन करने की शक्ति नहीं रही और मैंने मुंह से कुछ गलत कह दिया। परमात्मा कहते हैं ये ऐसा ना हो कि वो बाद में याद आ जाए वो सब कुछ। फिर बाबा कहते हैं जिस समय जो शक्ति जिस विधि से चाहिए उस समय उसका अपना कार्य करे, तब कहेंगे खजाने के मालिक। तो परमात्मा के ये दिए हुए खजाने हैं, शक्तियाँ और गुण, इनको अगर हम ना यूज़ करें तो हमारे ऊपर पापों का बोझा बढ़ता जाता है, भार बढ़ता जाता है। और इसको कहा जाता है खजाने के मालिक या मास्टर त्रिकालदर्शी। तो ये बनना कैसे, ये खजाने कौन से, इसका मालिक कैसे बनना है, इसके लिए सेवन डेज़ का कोर्स करना बहुत ज़रूरी है आप सबको। तो इसी के साथ में आज का ये वरदान मतलब ये तो कल का वरदान था, अब आज का वरदान आप सुनेंगे। ओम शांति।